दोस्तों इस वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम जानने वाले ही अख्रोट के बारे में कि दोस्तों अख्रोट हमारे लिए क्या फाइदा कर सकता है दोस्तों अख्रोट का रंग बुरा होता है इसका स्वाद वीखा, मदूर चिकना और स्वादिष्ट होता है अखरोट गरम और सुस्क प्रकति का होता है दोस्तों अगर आप अखरोट का सेवन करना चाहते हैं तो इसका एक बार में 10-20 ग्राम तक आप सेवन कर सकते हैं इससे ज्यादा मात्रा आपको सेवन नहीं करने चाहिए अखरोट बहुत बलवर्दक है रिदय को ये कौमल करता है रिदय और मस्तिस्क को पुष्ट करके उच्साही बनाता है इसकी भूनी हुई गीरी सर्दी से उत्पन खासी में लाबदयक होती है तो चलिए जान लेते हैं कि आप अख्रोट का क्या प्रियोग कर सकते हैं दोस्तों आप टीबी रो में आप अख्रोट का प्रियोग कर सकते हैं साबूत अख्रोट को यानि कि छिलके और घीरी सहित साबूत अख्रोट को कूट कर छान कर एक चमच सुबर सम ठंडे पानी में कुछ दिन तक नियमित रूप से अगर आप सेवन करते हैं तो इससे पत्थरी मुत्र मार्ग से बा के चहरे पर फोड़े फुंसिया निकलती हो तो एक साल तक रोजाना प्रति दिन सुबय के समय पांच अख्रोट का अगर आप सेवन करते हैं तो इससे चहरे की फुंसियों में राहत मिलती है दूस्तों अख्रोट मस्तिश्क के लिए बहुत फाइदेमद होता है अख्रोट का व्यक्ति है वो अपनी ताकत को बढ़ाना चाहता है तो आठ अख्रोट की गीरी चार बादाम की गीरी और दस मुनका को रोज सुबह के समय खाकर उपर से 250 ml अगर वो दूद पीता है तो व्रिद्धा वस्ता की निर्बलता इससे दूर हो जाती है अख्रोट नेत्र ज्य को पीस कर अंजन करने से आखों की रोशनी वरती है अख्रोट की चाल को मुव में रखकर चवाने से आपके दांत स्वस्त होते हैं अगर कोई व्यक्ति 10 ग्राम अख्रोट की गीरी 10 ग्राम मुनका के साथ खाता है तो उसके शरीर में ताकत बढ़ती है बल बढ़ता है तो दोस्तों ये थे अख्रोट के कुछ अंजान सत्य अगर आपको जानकरी पसंद आई हो तो हमारा चनल आप जरूर सस्क्राइब करें तन्यवाद